नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। भारतीय हिंदू संस्कृति में हर महीने की ग्यारहवीं तिथि को एकादशी या फिर ग्यारस का व्रत उपवास किया जाता है। यह तिथि अत्यंत पवित्र तिथि मानी गई है। प्रत्येक मास में दो एकादशी तिथियाँ आती है, एक शुक्ल पक्ष की और दूसरी कृष्ण पक्ष में। जो भक्त एकादशी का व्रत पूरे विधि विधान से करते हैं, उनकी समस्त मनोकामनाएँ श्री हरि भगवान विष्णु शीघ्र ही पूरी करते हैं। आइए जानते हैं पुत्रदा एकादशी की पौराणिक और प्रमाणिक व्रत कथा। महाराज युधिष्ठिर ने पूछा कि हे भगवान, आपने सफला एकादशी का महात्म्य बताकर बड़ी कृपा की। अब कृपा करके यह बतलाइए कि पौष शुक्ल एकादशी का क्या नाम है और उसकी विधि क्या है और उनसे उसमें कौन से देवता की पूजा की जाती है। भक्त वत्सल भगवान श्री कृष्ण बोले कि हे राजन, इस एकादशी का नाम पुत्रदा एकादशी है और इसमें भी नारायण भगवान की पूजा की जाती है। इस चर और अचर संसार में पुत्रदा एकादशी के व्रत के समान कोई दूसरा व्रत नहीं है। इसके पुण्य में मनुष्य तपस्वी, विद्वान और लक्ष्मीवान होता है। इसकी मैं कथा कहता हूँ, सो तुम ध्यानपूर्वक सुनो। भद्रावती नामक नगरी में सुकेतुमान नाम का एक राजा राज्य करता था। उसके कोई पुत्र नहीं था। उसकी स्त्री का नाम सेव्या था। वह निपुति होने के कारण सदैव चिंतित रहा करती थी। राजा के पितर भी रो रो कर पिंड लिया करते थे और सोचा करते थे कि इसके बाद उन हमको पिंड कौन देगा। राजा को भाई बांधव, धन, हाथी, घोड़े, राज्य और मंत्री, इन सब में किसी से कोई संतोष नहीं होता था। वह सदैव यही विचार करता था कि मेरे मरने के बाद मुझको कौन पिंड दान करेगा। बिना पुत्र के पितरों और देवताओं का ऋण मैं कैसे चुका सकूँगा। जिस घर में पुत्र न हो उस घर में सदैव अंधेरा ही रहता है। इसीलिए पुत्र उत्पत्ति के लिए प्रयत्न करना चाहिए। जिस मनुष्य ने पुत्र का मुँह देखा है वह धन्य है। उसको इस लोक में यश और परलोक में शांति मिलती है, अर्थात जिस उसके दोनों लोक सुधर जाते हैं। पूर्व जन्म के कर्म से ही इस जन्म में पुत्र धन आदि प्राप्त होते हैं। राजा इस प्रकार दिन रात चिंता में लगा रहता था। एक समय तो राजा ने अपने शरीर को त्याग देने का निश्चय किया, परंतु आत्मघात को महान पाप समझकर उसने ऐसा नहीं किया। एक दिन राजा ऐसा ही विचार करता हुआ अपने घोड़े पर चढ़कर वन को चल दिया तथा पक्षियों और वृक्षों को देखने लगा। उसने देखा कि वन में मृग, ब्याघ, सुअर, सिंह, बंदर, सर्प आदि सब भ्रमण कर रहे हैं। हाथी अपने बच्चों और हथनियों के बीच में घूम रहा है। इस वन में कहीं तो गीदड़ अपने कर्कश स्वर में बोल रहे हैं और कहीं उल्लू ध्वनि कर रहे हैं। वन के दृश्यों को देखकर राजा सोच विचार में लग गया। इसी प्रकार आधा दिन बीत बीत गया। वह सोचने लगा कि मैंने कई यज्ञ किए, ब्राह्मणों को स्वादिष्ट भोजन से तृप्त किया।
फिर भी मुझको दुख प्राप्त हुआ है, क्यों? राजा प्यास के मारे अत्यंत दुखी हो गया और पानी की तलाश में इधर उधर फिरने लगा। थोड़ी दूर पर राजा ने एक सरोवर देखा। उस सरोवर में कमल खिले थे तथा सारस, हंस, मगरमच्छ आदि विहार कर रहे थे। उस सरोवर के चारों तरफ मुनियों के आश्रम बने हुए थे। उस समय राजा के दाहिने अंग फड़कने लगे। राजा शुभ शकुन समझकर घोड़े से उतरकर मुनियों को दंडवत प्रणाम करके बैठ गया। राजा को देखकर मुनियों ने कहा कि हे राजन, हम तुमसे अत्यंत प्रसन्न हैं, तुम्हारी क्या इच्छा है सो कहो। राजा ने पूछा कि महाराज आप कौन हैं और किस लिए यहाँ पर आए हैं, कृपा करके बतलाइए। मुनि कहने लगे कि हे राजन, आज पुत्र संतान देने वाली पुत्रदा एकादशी है। हम लोग विश्वदेव है और इस सरोवर में स्नान करने के लिए आए हैं। यह सुनकर राजा कहने लगा कि महाराज, मेरे भी कोई संतान नहीं है, यदि आप मुझ पर प्रसन्न है तो एक पुत्र का वरदान दीजिए। मुनि बोले कि हे राजन, आज पुत्रदा एकादशी है, आप अवश्य ही इसका व्रत करें, भगवान की कृपा से अवश्य ही आपके घर में पुत्र होगा। मुनि के वचनों को सुनकर राजा ने उसी दिन एकादशी का व्रत किया और द्वादशी को उसका पारण किया। इसके पश्चात मुनियों को प्रणाम करके महल में वापस आ गया। कुछ समय के बाद रानी ने गर्भ धारण किया और नौ महीने के पश्चात उनके एक पुत्र हुआ। वह राजकुमार अत्यंत सूरवीर, यशस्वी और प्रजापालक हुआ। श्री कृष्ण बोले कि हे राजन, पुत्र की प्राप्ति के लिए पुत्रदा एकादशी का व्रत करना चाहिए। जो इस जो मनुष्य इस महात्म्य को सुनता या फिर पढ़ता है उसको अंत में स्वर्ग की प्राप्ति होती है। कैसे करें पुत्रदा एकादशी का व्रत? पुत्रदा एकादशी का व्रत करने वाले व्यक्ति को एक दिन पहले ही अर्थात दशमी तिथि को रात्रि में ही रात्रि से ही व्रत के नियमों का पूर्ण रूप से पालन करना चाहिए। दशमी के दिन शाम के समय सूर्यास्त के बाद भोजन ग्रहण नहीं करना चाहिए और रात्रि में भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए सोना चाहिए। सुबह सूर्योदय से पहले उठकर नित्य क्रिया से निवृत्त होकर स्नान करके शुद्ध और स्वच्छ धुले हुए वस्त्र धारण करके श्री हरि विष्णु का ध्यान करना चाहिए। अगर आपके पास गंगा जल है तो पानी में गंगा जल डालकर स्नान करना चाहिए। इस पूजा में भगवान श्री हरि विष्णु की फोटो के सामने दीपक जलाकर व्रत का संकल्प करने के बाद कलश की स्थापना करनी चाहिए। फिर कलश को लाल वस्त्र में से बांधकर उसकी पूजा करें। भगवान की प्रतिमा या फिर फोटो रखकर उनको स्नान आदि से शुद्ध करके नया वस्त्र पहनाएं। इसके बाद धूप दीप आदि से विधिवत भगवान श्री हरि की पूजा अर्चना और आरती करें। इसके बाद नैवेद्य और फल का भोग लगाकर प्रसाद वितरण करें।
भगवान श्री हरि विष्णु को अपने सामर्थ्य के अनुसार फल, फूल, नारियल, पान, सुपारी, लौंग, बेर, आंवला आदि का आदि अर्पित किए जाते हैं। एकादशी की रात में भगवान का भजन कीर्तन करना चाहिए। पूरे दिन निराहार रहकर संध्या के समय कथा आदि सुनने से, सुनने के बाद फलाहार किया जाता है। इस दिन दीपदान करने का बहुत महत्व है। इस व्रत के पुण्य से मनुष्य तपस्वी, विद्वान और पुत्र प्राप्त करके अपार धन और लक्ष्मी को प्राप्त करता है। दूसरे दिन ब्राह्मणों को भोजन और दान दक्षिणा अवश्य देनी चाहिए। इसके बाद पारणा करना चाहिए।
के बाद राजा के प्राचीन जन्म का वृत्तांत जानकर उन्होंने कहा कि प्रजावृंद सुनो, राजा महीजीत पूर्व जन्म में मनुष्यों को चूसने वाला धनहीन वैश्य था। वह वैश्य गांव-गांव घूमकर व्यापार किया करता था।
एकादशी के दिन किन किन वस्तुओं का सेवन ना करें। कांसे के बर्तन में इस दिन भोजन नहीं करना चाहिए। मांस, मसूर की दाल, चने का साग, कोदो का साग, मधु यानी कि शहद, दूसरे का अन्न, दूसरी बार भोजन करना, स्त्री प्रसंग, व्रत वाले दिन जुआ नहीं खेलना चाहिए। इस व्रत में नमक, तेल और अन्न वर्जित है। उस दिन क्रोध, मिथ्या भाषण का त्याग करना चाहिए। एकादशी के दिन पान खाना, दातुन करना, दूसरे की निंदा करना तथा चुगली करना, पापी मनुष्यों के साथ बातचीत करना सब त्याग करना चाहिए। उस दिन स्त्रियों को सिर नहीं धोना चाहिए। इसके अलावा उस दिन चावल नहीं खाना चाहिए। इन नियमों का पालन करते हुए जो भक्त एकादशी का व्रत रखते हैं, उन्हें श्री हरि का आशीर्वाद अवश्य मिलता है।